Hello everyone, आप सभी का स्वागत करता हूँ, खैर मक्तम करता हूँ, अपने YouTube चैनल हैं दुस्तानी अजोकेशन में आज हम बात करने जा रहे हैं previous year questions 2022 में जो सवालाद पुछे कहे थे B.A. part 3 में, paper 5 से तो वो देखते हैं, यूँकि हम लोगों का exam जो है, वो आपको 12 मैं से चालू है याना 12 तारिख से B.A. part 3 वाले का exam चालू हो जाएगा arts वाले B.A. part 3 उर्दो ओनर्स जतने भी लिए हुए हैं उनके लिए वीडियो खास है अगर वीडियो अच्छ लगी तो दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा मैं अभी आपको answers नहीं बताऊंगा objective के आपको questions देखना है और आपको जवाब देना है comment section में ठीक है objective questions के और subjective को देखना है और आपके पास गेस पर पढ़ोगा ठीक है तो आप वहाँ से आप आड़ाम से पढ़ सकते तो चले देखते हैं किस तरह का सवाल पोचा गया था 2022 में हमें मालूम है कि तीन हिस्से में बटा हुआ है अलीफ गूरूफ बे उसके बाद जीम तो चले देखते हैं किस तरह का सवाल पोचा है तो सबसे पहले जो दिया है वो है मारोजी सवालात जो के 20 नमबर के होंगे और 10 सवाल पूचे जाएंगे तो देखिए पहला सवाल पूछा है कि मुहंमद ﷺ की विसाल कितने साल की उम्ड हुआ यानि मुहंमद ﷺ का इंतकाल जो है वो कितने साल में हुआ था तो तीम आपसम दिये हुए हैं और इसका अंसर मैं बता रहे था हूँ इनका जो इंतकाल हुआ था तिरसर साल के यह में हुआ था ठीक है आप जितने भी अबजेक्टि बचेगा उसे कमेंट सक्षिने बताएगा इसका अंसर ठीक है थाके मुझे लगे कि आप लोग ने देख में जाकर हुदूर, Reddha, अबारेत करते थे उसका नाम क्या था सॉर्डी मैं तो आंसर ही बोल दिया जिस गार में जो जाकर वो इभायत करते थे उसका नाम था गार हिरा ठीक है इसके बाद है घजवए खंदक यानि खंदक के लराई जो हुई वोकब हुई ती तो तीन ज़्यादा, मुद्दत खिलाफत रही, तो किसकी स्बसे ज़्यादा खिलाफत रही है? तो आप मुझे बताएंगे, उसके बाद है, रह्मतِ عालं के मुस्निफ कौन है? उसके बाद है, खलफा-य-राशिदा, तो इसके पलब तसनिफ हैं वो कौन है? तसनीक एसका नाम क्या है तो आप मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में इसका जवाब क्या होगा आप पर लें उसके बाद आप गुरूप बे में यहां, मतलब चार सवाल दिये रहेंगे दो जवाब देनाे हैं आपको तो क्या है सवाल देखिया दूसरा नमने पुछा है कि हुजूर स्लिल्लाहु अल्यूर्ण की सीरत मुबारका पर जामा मजमून कलम बंद करें उसके बाद है खलीफा राशिदा से अपनी वाकिफियत का इजामा अंदाज में करें उसके बाद है इसलाम के घजवाई बदर के एहमियत पर रौशनी डाले हैं उसके बाद है अज़रत अमर रजियल्लाहु अनहा के दोरे खलाफत का जमाईली जाइजा पेश करें तो आप यहां से कोसंस जनरेट भी कर सकते हैं जैसे यहां आप देख सकते हैं कि हुझूर्स अलब्लाहु अलब्लाहु से वाकिफियत का इजहार करें उनके बारे में लिखें या फिर आप देख सकते हैं दूसरा जो है यह खलीफा राशिदा है तो इनको लिखने वाले वो कौन है तो हम जानते हैं कि खलीफा राशिदा यह किनका लिखा हुआ है तो सभी को पता है कि खलीफा खिलाफत राशिदा जो है थीकिया है? जो चौधान apology पूछा है इसलाम में घजव लाइब बद्र हमें मालूमें कि घजव लाइब बद्र भी हुआ, घजव खंदक भी हुआ तो हम जantे हैं कि बहुत सारे लडाईयां होई थी हो सकता है इसके जग़ा पे दूसरे लडाईय के बारे में पूछ सके पूछ दे आपसे तो आप सब के बारे में जानकागी थोड़ थोड़ी तेसे पांचो हुंँ में पूछा था עज्रत عूर राजि अल्याओन से बहस कीजिए उसके बाद है सरसेद अमत खान के नसर खिदमात पर जामा मजमून तहरीर करें या फिर नवाए पूछा है किसी दो पर नोट लिखें यानि नोट लिखना है आपको इसमें भी आपको दो ही बनाने है तो देख सकते हैं बाग वबहार दिया है मुहम्मद हुस लेना है हाँ उसके बाद बाग वा बहार इस सब के बारे में थोड़ा थोड़ा जानकारी रखना है उसके बाद अगर इस एक्जाम में पूछता है तो आप आसानी के साथ लिख सकते हो ठीक है क्यूंकि आभी वक्त है दस दिन बचा हुआ है और मैं इंशालाला जितने भी पेपर हैं सभी के मैं प्रिबियस एर कुशंस आपको परकरा देंगा ताके आप आसानी के साथ एक्जाम में बैठो और आसानी से लिखो तो बस इस वीडियो में बस इतना ही देखते रही हैं जो स्थानी एडिकेशन वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों में जरू शे ra Сबस्तों में बस्तों में बस्तों के लिए अपनिकी हैं